हेलो फ्रेंड्स स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल हिंद कंप्टिशन क्लासेज मैं आपके लिए दस जो इंपॉर्टेंट मोस्ट कोशन एक्जाम है जो करेंट अफवे से पूछे जाते हैं और जो एक्जामों में आगाम एक्जाम में आने की संभावना है उसको मैं दस कोशन लेकर क्या आया हूं पहला कोशन है जमायका जाने वाले भारत के पर्थम राष्ट्रपती कौन है जमायका जाने वाले भारत के पर्थम राष्ट्रपती कौन है तो आपका आंसर हो जाएगा रामनात कोविंद रामनात कोविंद यह जमायका जाने वाले देश के पर् अमली था इस्ट्रिक्ट जिसका नाम करण हुआ है बी और अमबेटर के लिए यहां पर जो बी आर अमबेटर के नाम पर इन्होंने सर्ड का उदगाटन किया अब पुछा जागी राष्ट्रपती के सक्तियों का वर्डन या राष्ट्रपती का आर्टिकल कहा है तो आपका हो जागा आर्टिकल फिप्टी टू मैं इस्ट्रक क्वेशन देखते हैं दोस्त हाल ही में यूए या हो जागा सेख मुहम्मद बिन जायद अल नाहयान यह यूए के नए प्रेसिडेंट का इनका चुना हुआ है ने स्क्वेशन देखते हैं हाली में तुरुपूरा के नए सियम कौन बने हैं इनका नाम है मारिक साहा मारिक साहा जो तुरुपूरा के नए प्रेसिडेंट बने हैं सियम किसके अस्थान पर तो हो जागा बिपलो दे बिपलो दे के अस्थान पर इनका चुना हुआ है में इस्टर कुशन देखते हैं थामस कब 2022 का बिजिता कौन सा देश है थामस कब 2022 का बिजिता कौन सा देश है आपको अंसर हो जागा इंडिया इसने किसको नेशिया को इंडोनेसिया को कितने साल के बाद इनडिया थामस कब को जीता है तो हो जागा 1973 इंडोनेसिया जो 14 बार कब विजिता रहा है उसको इंडिया ने हराए है नेज़ू इस्टर कुश्टन देखते हैं पुलितिजर पुर्सका दोहवाइज की से दिया जाएगा? Most important question जो भी question है सब current affair के लिए है जो आगाह में एक्जाम में बनने की संभवना 100% है पुलितिजर पुर्सका दोहवाइज की से दिया जाएगा? तो हो जाएगा आपका दानिस सिद्धिकी दानिस सिद्धिकी पुलितिजर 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 22 किसे दिया जागा तो हो जागा दानिस सिद्धिकी यह पुरस्कार 2018 में भी इनको दिया गया था 2018 का भी पुरिटिजर पुरस्कार से नमाजे गए थे दानी सिद्धिक्याओ 2022 का जो चुनाओ है यानि कि पुरिटिजर पुरस्कार के लिए दानी सिद्धिक्याओ को दिया गया एक कौन सा देश देता है तो यह देता है यूस से इसके सुरुवात कब से होती है 1917 से इसके सुरुवात होती है 1917 से इसको कितने केड़िगरी में दिया जाता है इसको 21 केड़िगरी में दिया जाता है 20 में 20 में क्या होता है कि इनको प्राइज मनी मिलता है जबकि एक में गुल्ड मिलता है Q Amiga You Music किस राज में उधगाटन हुआ है या तो आपका अंसर हो जाएगा हर याना यानि हर याना में खेलो इंडिया यूथ गेम का उधगाटन हुआ है थीम क्या है इस वर्षा का जान लीजिए गा थीम नहीं यह निकि मॉस्कट क्या है मास्कट तो लिख यह जिसको सुमंग करते हैं लिख लिजिए गाए जो आपके लिए बहुत ही इंप्रेंट जो हमेशा मास्कट भी कभी-कभी पूछ लेता है तो हो जाएक धाकर धाकर एक गाय है उसके नाम पर इस उंबहं कर रखा गया है नेस्ट क्वेशन देखें वर्ल्ल रेज क्रास डे यह बहुत बार एक्जाम में आया है कई बार पूछता है वर्ल्ल रेड क्रास डे किस तारिक को मनाए जाता है तो यह आपका अंसर हो जाएगा आठ माई को आठ माई को वर्ल रेज क्रास डिवस मनाए जाता है इस वर्ल का थीम क्या है लिख लिजे ए भी इंपॉर्टेंट आप थीम भी कभी कभी पूछता एक्जाम में और संभावना भी रहे है क्योंकि एक्जाम का जो पैटर्न हो बदल चुका है तो थीम लिख लिजेगा बी human be humankind जो इस वर्षे का थीम है यह आप लिए जानना बहुत ही important है next question देखिए भारत की पहली जनजाती स्वास्त बेदसाला की मेजबानी करने वाला भारत का पहला राज कौन सा बना है यह भी बहुत important है जो भारत की पहली जन जाती स्वास्ते बिद्शिताला की मेज़बानी करने वाला पहला राज कौन बना तो हो जाएगा आपका अंसर ओडिशा कौन सा राज यह ओडिशा यह हमारे देश का पहला राज बना है नेश्ट क्वेशन देखिए जीन बैंक जीन बैंक भारत का पहला बैंक बन गया है जो किस राज में खोला गया है तो आपका अंसर हो जाएगा महाराष्ट महाराष्ट यह भारत का पहला जीन बैंक खोला गया है नेश्ट क्वेशन आपका मज़ूर दिवस गुजरात दिवस और महराष्ट दिवस किस तारिक को मनाय जाता है तो इन तीनों का यह कई आंसर है एक मई किस तारिक को मनाय जाता है मजदूर दिवस कई बार एक क्वेशन बना है आपको एकजाम में यानि मजदूर दिवस किस तारिक को मनाय जाता है तो आपका हो जाएगा एक माई को मनाया जाता है नेश्ट कोईशन देखा जाए अज दसी कोईशन लेकर आए थे आपके लिए जो बहुत ही इंपोर्टेंट है ए आपके आगामी एक्जाम में बनने की 100% संभावना है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है इसको लाइक जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और जो भी कोईशन आपको जानने है जैसे यूपी स्पेसल के बारे में जानना है तो आपको बताएए मेरा पहला वीडियो है इसलिए आप लोगों से अगर जो आप कुछ कमेंट करेंगे इसको लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे तो हमारी भी मतलब यह बनती है कि मैं आप लोगों को और भी अधिक और बेहती से बेहती कंटेंट आपको किराएए थैंक्स पार वाचिंग थैंक्यू वेरी मच्च